हेलो दस्तों तो कैसे आप लोग उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छा होंगे, सवस्त होंगे, तन्दुस्त होंगे आज हम फिर से पर्डिक टेवल का नीक्स पार्ट ले के आ चुके हैं और यहां पर जानने वाले हैं कि प्रियोडिक टेवल में कौन सा ग्रूप में कौन सा अलिमेंट रहता है S-Block, P-Block, D-Block, F-Block है क्या अखिर इसमें किस तरह के अलिमेंट होते हैं मिटल किधर, नौन मिटल किधर, मिटलोइट किधर रहते हैं इसके बारे हम लोग आज क्या करने वाले हैं फूल डिटेल बता करने वाले है आप लोग ने यह 11th का ही एक चेप्टर है जहां से इसी को हम लोग को आपको आता है और कर्बनिक जो रसान आता है यही से स्टार्ट होता है 11th में अगर देखा जाए तो ठीक है अच्छा इससे पहले हम लोग आप पड़ियों भी होंगे पर्मानुस राचिना एटॉमिक एस्ट्रक्चर जो 11 का एक चेप्टर है बहुत बहुत अच्छा चेप्टर है बहुत बड़ा चेप्टर है इसमें आपने पढ़ा होगा उससे रिलेट करके हम क्या करेंगे वह वहां बहुत बहुतनी डcze за अंधर ऑधसे आपको बताने वाले ठीक है तो धोरा से यहां पर भ्यान लखेगा जैसे आपको होना चाहिए कि जैसे साठी का और इस परफक है एक निशित पार हाइं सर्कुलर में क्या करता है इसके 4 तरफ क्या करता है चक्कर काटता है अभी तक का हम लोग के पास जितना element का खोज किया गया है अभी लगभाग 118 क्या सपास में लोग खोज किया गया है इसके कारण इसके अधार पे scientist ने अभी तक इसका सिफ total 4 सेल मतलब 4 कक्षा कहीं यहाँ पे हम लोग का क्या किया discuss किया है कितना कक्षा का total 4 कक्षा कहीं discuss किया है तीन हो गया यह चौथा कक्षा हो गया दो तो एक स्टाई हम लोग करके रखे हुए हैं इसले की हैं फिर जैसे जैसे फ्यूचर में element का खोजोगा तत्व का खोजोगा वैसे वैसे इसका क्या होगा और भी orbit बढ़ते जाएगा वैसे वैसे सब और चार सेल और सबसेल भीतने हैं जितना सबसेल होता है याद रखेगा जितना सबसेल के संध्या उतना सबसेल होता है चार सबसेल है इसको हम लोग क्या करते हैं बोर व्यूरी सहाब थे जो निल्स बोर थे उनके द्वारा यह बताया गया तरह के से कि 2N2 इसका मतलब क्या आता है कि number of electrons in an orbit कोई भी orbit में किसी भी orbit में या कोई भी सेल में कितना electron अधिकतम रह सकता है या आपका इस formula के थे थे यह बोर सहाब का दिया formula है इसके थे थे हम निकाल सकते हैं जैसे यहाँ पर माल लेजिए अगर n ब्राव 1 रखेंगे मतलब पहली का चा की का बात करेंगे यहाँ पर electron की संख्या यहाँ 1 रखी चेट 2 आएगा सिर्फ 2 electron होगा अगर n ब्रावर 2 रखेंगे तो electron की संख्या आठ हो जाएगा Иसी तरह से यहाँ लोग क्या करेंगे n ब्रावर कितुन होगाउर 2 आठ यहाँ पर काद 18 electron हो जागा इसी तरह से अगर n बराबर 4 रखनेंगे तो electron की संख्या 32 हो जागा इसका मतलब यह हुआ कि पहली कख्छा में मतलब first orbit में अधिकतम electron दो ही रह सकता है लेकिन जो next अगला जो अलगा और यहाँ से लेके यहाँ तक पहला और दूसरा दोनों मिला के टोटल electron की संख्या कितना होगा 8 electron होगा इसका कहाने का मतलब यह हो गया यह जो आप देख रहे हैं सिकेंड orbit में maximum 6 electron रहेगा और 2 electron तो यहाँ रहा है तो टोटल electron की संख्या 8 हो गया इसका मतलब जो आपका बीट में 2 और यह जो सेकेंड और इसमें 6 तो टोटल मिला के सेकेंड सेल तक कितना electron आ सकता है 8 electron रह सकता है फिर जैसे हम लोग 3rd सेल में यहां इसमें 3rd सेल का मतलब यहां तक आएंगे तिसमें पहला भी आएगा दूसरा भी आएगा तिसरा तीनों को एड़ कर देंगे त तक 3rd सेल तक 3rd सेल में नहीं 3rd सेल तक ठीक है तो आप पहली देख लिए कि पहले सेकेंड यहां 8 यहां इसमें कितना हो जागा इसको जोड़ देंगे तो बाकी जो अगर बोलेंगे कि जो और बीट है इस और पर टोटल कितना गोमेगा तो इस पर सिफ टोटल एक्टन 10 गो इस पर इसी तरह से यहां पर सिर्ट इस पर 6 गोमेगा और यहां दो मेंक्षक टोटल करेगा यहां पर बैदके में घोजओदर आधिक्तम उसमें चौथा ओर पीट में अधिक्तम एलेक्ट्रों किसंख्या 24 आशकता है लेकर कोई बीच पूझे है 4 सेलग तथक एलेक्टोन की संगा कितना होगा तो सबको जोर दीज़े किसको पहला और बीट को भी जोर दीज़े इसमें इसको यह आगया यहां सो ज़ोरिया इसमें क्या पहला और बीट भी आगया दूसरा भी आगया, तिसरा भी आगया, चौथा भी आगया, सब को जूरिएगा, तो कितना एलक्टोन हो जागा, 32 एलक्टोन हो जागा, आगया समझ में, तो यहाँ जो समझा रहे हैं, उसको समझने की कोशिश कीज़ेगा, जैसे हम लोग जानते हैं, आप यहाँ से समझ यह यहीं से समाज़िए देखे कैसे समझेगा S में अधिक्तम S काने का मतलब क्या होता है याद रखेगा जब लोग Atomic Structure पर रहे थे वहाँ पर Board साहब ने S को Sub-Sale कहा था मतलब उपक्षा कहा था क्या कहा था S को S को यह सब-Sale है ना जैसे यहाँ पर देखेगा क्या है Sub-Sale Sub-Sale इन्होंने किसको किसको कहा था S, P, D, F इसको इन्होंने Sub-Sale कहा था याद रखेगा Sub-Sale की संगा कितना होता है चार जितना सेल की संख्या होता है उतना ही Sub-Sale की संख्या होता है तो इन्होंने बता है था इस काने का मतलव के एस पीडी एफ चार होता है ना जैसे देखिए कितना चाला असानिये समझेगा एस पीडी टोटल चार हुआ इस पहले नंबर प्याता इसलिए इसमें आप यह क्या वह लेंगे फर्श्ट सेल फिर देखिया पी आपका दूसरे प्याता इसलिए क्या ब बोलेग दी ऑगपोळ तहोड सेल तक कितना सबसेल आता है तो बोलेगा ये तीन सब से शट का स retro क्या देखिए настолько है उसका पी देखेए को आटा है यह समझ में thil test tactics कोन सब्सेल कून होगत दी आओ बोलेगा उसके साथ पून आगा तो S और P भी आएगा मिला के 3 आएगा उसी तरह से अगर D सबसेल के मतलब आगा कोई पूछ दे कि चौते सेल में कितना एलेक्टोन होगा 4 होगा एक दो तीन चार चार आए तो चार देकि जैसे हम बोले यहाँ पे क्या लिख रहे हैं अब बहुत वूरु दीखेत दूरू ये बटाये थे कि किस सब शेल में Nelectron कितना रह सकता है एक और चे आपको बता इए एलेक्टोन आपका सेल में नहीं रहता है याद रखेगा एलेक्टोन सेल में नहीं रहता है एलेक्टोन आपका सब सेल में रहता है कहां रहता है? सब सेल में रहता है और आप बोलेंगे कि सब सेल कहां रहता है तो सेल में रहता है इसके बाद आप बोल सकते हैं इसके कान बोलेगा कि आप इलेक्टोन बोलेगा सेल में रहता है कोई डायक्ट आप से पूछेगा कि इलेक्टोन कहां रहता है तो आप बोलेगा इलेक्टोन सब सेल उप कक्छा में रहता है फिर कोई पूचेगा उप कक्छा कहां रहता है तब बोलेगा वो सेल में रहता है तब बोले है घुमा कि आप इसके कहां हम बोल सकते हैं कि एलेक्टोन सेल में रहता है ठीक है ऐसे मत बोलेगा ठीक आप इसमें कितना एलेक्टोन इसके थूर निकाले थे दो एलेक्टोन निक एक सान तरीका कुछ याद करने का जड़ात ही नहीं है इसे कीजिए को खत्म ठीक है देखे में समझाए क्या रहा है यहां समझाए डौ कले पर आगे याद करने का जो सिर्फ इसी किजिए अगर यह फर्मूला याद है तो अच्छी बात हैं नहीं याद है तो number one को सिर्फ याद रखे बाकिसम में चार-चार दूरते जाएए आपका सब निकल जागा और किसी को भी S को पहला तो पहले पर रहेगा P दूसरे नंबर पर दूसरे पर रहेगा D तिसरे नंबर पर है तो तिसरे पर रहेगा और if आपका चौथे नंबर पर है तो ये चौथे पर रहेगा ऐसा नहीं कि आप इसको इधर उधर कर सकते है ये गलत हो जागा ठीक है जिसका जो पोजिशन है आप उसी पोजिशन पूशे रखें क्यों उसको एक किसका अधार पर सजाया गया एलेक्टोन की अधार पर है जि उसका मतलब जैसे-जैसे सबसेल में अधार के संगया बढ़ेगा उसका मतलब वैसे वैसे उस सबसेल का इनरजी लेबल प्रेश करेगा तो कि लिए चैया जो नाबिक से नजदीक वाला जो नाबिक से जो नजदीक वाला जो और्बिट है उसका इनर्जी लेवल सबसे जादा होता है या जो सबसे दूर पर उसका होता है तो आप क्या बोलेगा भाई जो सबसे दूर है उसी का तो इनर्जी लेवल जादा है तब ही तो दूर है नजदी के सेंगा बढ़ेगा तो इनर्जी भी तो खुद भाखुद बढ़ेगा आगा समझ में अब देखिए आप सूच रहोंगे पर तो रहे प्रियोडिक्टेबल यह कहां सा गया देखिए इसके पीछे क्या कंसेप्ट है वहां सिखाने वाले हैं सिर्फ यहीं यह मिलेगा और कही अब बोल सकते हैं सेल है कौन सा क्वांटम नंबर होता है कौन सा आपका स्पीन क्वांटम नंबर क्या होता है एजमूथल क्वांटम नंबर क्या होता है यह सब किस ने बताया था सारा का सारा आपका बोर ब्यूरी सहाब ने बताया था उसी को फॉलो करते हुए अभी का ज था रैंग वर्नर का प्रियोडिक टेवल कहते हैं इसलिए याद रखेगा अभी का जो मोडर्न प्रियोडिक टेवल है कौन जो हम लोग का का Modern periodic table वोलते ही साह सात में हम लोग किसका बोलते हैं इसी का बोलते है जो जो बोर ब्यूरी सहाब का है बोर ब्यूरी एंड और रैंग वर्नर क्या बोलते रैंग वर्नर सहाब को भी क्या ब 돌 together इसका मतलभ मोसले सहाब अकेले modern predictable को क्या किये थे उसे सजाज नहीं थे उनके साथकों क्या क्या है उनका साथ दिया था इसे participation को किसने किया था तो इसमें दो और लोग थे एक बोर ब्यूरी साब थे दुसरा रैंग वर्नर थे इन्हों ने उनको element को सजाने में atomic number का अधार पर रखने में इन्हों बहुत बड़ा क्या क्या था योगदान दिया था क्योंकि बोर ब्यूरी का ही तो यह सब कुस देन है जहां आप इन्हों बता है था कि निकोलिय से बाहर कितना औरबिट रख सकते हैं किस औरबिट में कितना सबसेल हो सकता है और किस सबसेल में कितना elektron होगा सारा देन तो इन्हीं का था आगा समझ में यही करन्त है मोटर प्योडिक टेवल को मुसले के साथ बोर ब्यूरी और रेंग वर्नर के मोटर प्योडिक टेवल भी कहा जाता है आगा समझ में हम क्यों पीछे बता है अभी और रीजन देखिए अब और समझ में आगा देखे है कैसे अब देखे क्या बात है जैसे हम बोले ना कि जब हम लोग निकुलियस लेकर जब उसके बाहर का और्बिट का बात कर रहे थे वहाँ पे इसको सबसेल के रूप में देखा जा रहा था जब इसी और सबसेल के रूप में देखा जा रहा था अब क्या क्या गया इन Scientist ने किया-क्या यह äg बोले या एक डायग्राम एक डायग्राम है अब इस डायग्राम को हम लोग क्या करते हैं जो periodic table होता है उस पर सजा के देखते हैं जो इससे पहले किसने सजाय था चिह सबसे पहले mentally periodic table था आप यहां electron भर रहे थे, इसी electron को हम लोग क्या बोलेंग, element बोलेंग, कहां, predictable में, electron को हम लोग element बोलेंगा, क्यों, क्योंकि element, element किसे मिलके बना हुआ, electron ही से तो मिलके बना हुआ है, इसलिए इन्होंने कहा क्या क्या, यहां पर element यूज किया, सोरी, यहां पर तो electron यूज कि था उसी को इनोंने क्या कहा प्रियोडिक्ट टेवल में अभी का प्रियोडिक्ट टेवल देखते हैं हैं उस apro क्या इस सबसेल को सबसेल को एहां पेUNee block कहा ढ़ाक सबसेल में क्या कहा है आगया समझ में क्या कहा ब्लॉक और हम लोग बता चुके हैं कि एस सबसेल में लेक्टोन की सेंगे कितना होता है दो लेक्टोन होता है इन्होंने लेक्टोन को क्या कहा दो वर्क कहा दो ग्रूप कहा देखिए digit जो था वो तो यहाँ भी है इन्होंने electron को क्या का दिया group का दिया यहाँ पर दो electron है इसलिए इन्हों क्या कर दिया two groups कर दिया आगया समझ में कुछ नहीं है सब कुछ यहीं से उठाया हुआ चीज है इसको सिर्फ यहां पे इन्होंने सजाने का काम किया था अगला नमबर देखते हैं अगला नमबर दूसरा इसका तो लिख लिए इसलिए अभी का modern predictive mail देखिएगा जो पीछे प्रहा चुके है उसमें इस सबसेल में दो वर्ग रखा गया क्या बोला है इस सबसेल में दो वर्ग को रखा गया नमबर वन को हम लोग alkali metal कर दे दुसरे को अलका अथ मिटर बोलते है अगला दिन हम उसे हम परहाने वाले हैं पहले यह हो गया दो वर्ग हो गया अगला आप देखिए पी सबसेल का किसको करते हैं पी सबसेल नमबर वन देखिएगा सबसे कम इनर्जी किसका होता है सबसे कम इनर्जी वाला कौन था इस सबसेल था जो नाभी का सबसे नजदिक था यही करण था कि प्रियोडिक टेबल में सबसे पहले इसको ही सजाया गया था आगया समझ में यही करण S को सबसे पहला सजाय था, क्यों? क्योंकि यह तुम्हा नाबिक का सबसे नजदिक वाला जो सबसे पहला और्बिट था, वो S का ही था, इसलिए प्रियोडिक टेबल में भी S से ही स्टार्ट किया गया था, आगया समझ में कुछ है, कुछ नहीं है, स में आपका देखेगा दो गुरुप है से मिनूने क्या यहां पर फी में हम लोग देखें हैं चेक कर चुकि रचिक है कहा यहांपे छे है इसको खोरा सा यसे हैज कर देते हैं जगह तोड़ा मिल जागा अब देखे सो भी और जगह मिल गया अब रब करें किजिए arrayे क्या आगया, यह groups हो गया, कितना groups हो गया, छह groups हो गया, इसी तरह से हम लोग next का जखते हैं, next को न है, आपका, d-subseal है, कुन है, d-subseal है, आ गया, अच्छा, d- Racel में कितना यक्तन है, बावु, 10 यक्तन है, अच्छा, जो d है, so d का लेकिन इन्हों ने इलेक्टन को क्या आए ग्रूप का समध में hahaha आगै इसी तरह से मेरा लास्ट नंबर है लास्ट नंबर को भी हम लोग यहाँ दिखा देते हैं देख लिजिए अगला लास्ट जो हम लोग का एफ सबसेल था कौन था बभू एफ सबसेल था एफ सबसेल था एफ सबसेल को इन्होंने प्रियोडिक टेबल में क्या बोला एफ ब्लोक क्या बोला बभू इन्होंने एफ ब्लोक हम लोग जानती हैं कि जो आपका यहां चेक किजेगा एफ सबसेल में कितना एलेक्ट्रोन तो ऐसे करके क्या हुआ आपका मोडर्ण प्रियोडिक टेवल का जगत में निर्मान हुआ आगया समझ में प्रियोडिक टेवल ऐसे ही नहीं बनाया गया था इन्हों जो पीछे पढ़ाया गया था वियोड़ी शाहाब का जो सिध्धान था उसको और मिर्लिप साहब का जो पहले से स्टक्चर बना हुआ था उसको ध्यान में रखते हुए उसके मद्धे कैसे सरा का सरा लिखा हुआ है इसलिए आप लोग जो इंड़ पर चुके नहीं पर हैं उनको और समझ में और से समझ में क्यों कि पहरे से आता नहीं है तो जो हम जो बताएंगे उनको अच्छे से पूरे से समझ में आगा ठीक है तो देख लिजे ऐसे करके क्या हुआ था प्रियोडिक टेवल बना था और पिछले क्लास में उसका इस्टेक्चर बना के दिखा दी चुके हैं तो देख लिजे कैसे बनाता है यहां आप से कोई पूच सकता है कोशन के कितना को सकता है अच्छा कोशन यह बेस होंगया। इसे आप कैसी तरह का कोशन और कैसा भी करसुट कर्सेप्ट आप किसी को दे सकता है ऊसके माइंड कोई कुछा सकते हैं कोई पुछेगा किritos u स्पूल में जो मो ब्लोग काहा सा और ऐसा क्यों हुआ कि आप लोगे स्कोरा में पहले ही ठीक है पर आपको बार में क्यों मैं रखे और यह सब आह minor वाता सकते पर यह उसमें दो वर ही क्यों हुआ उसमें 3 क्यों नहीं हुआ आप यहाँ से बता सकते क्यों ऐसा हुआ था पी में भी क्यों हुआ अब तर्फ क्यों एसके त्रू हुआ था इसके थू हुआ था उसका इसको यहां पर गूरूप और सबसेड है उसको ब्लॉक देने वाला है ठीक है तो हम लोग क्या करते हैं आज इसे यहीं तक रखते हैं हम लोग next class में मिलेंगे वहाँ पर क्या करेंगे दिखाएंगे कि जो इस ब्लॉक में 2, P में 6, D में 10, F में 14 ग्रूप है उसमें electron कैसे कैसे हम भरते हैं उसको भी अच्छे सिखेंगे यह सारा हम लोग का 11 का यह हम क्या करें लेक्शन नमबर सिकेंड आज हम लोग पढ़ेंगे और बहुत ही बेसिक से बहुत ही हाई डिटिल तक ले जाएंगे आप नीट का हो जै मिन्स का हो कोई भी ले बता है उसमें में अच्छे से अगले दिन बताएंगे तो क्या करना आप लोग को यह तो कर रहे हैं साथ-साथ में काम आप लोग नहीं कर रहे हैं क्या कि वीडियो को फैला नहीं रहे हैं वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे ह और अच्छा आपको क्या करें, content हम देने का प्रियास करेंगे, लगतार आपके साथ बने रहेंगे, ठीक है, तो आप क्या करते हैं, हम लोग फिर next मिलते हैं, तब तक के लिए, जय हिंद